सावनेर शहर में स्थित तालुका स्तरीय प्राथमिक स्वास्थ्य केंद्र सावनेर में सुविधाओं के अभाव तथा स्वास्थ्य केंद्र के आला अधिकारी और नवसीखे डॉक्टरों के रूखे व्यवहार से क्षेत्र की गोर गरीब जनता को उचित स्वास्थ्य व्यवस्थाओं से वंचित रहना पड़ रहा है। ज्ञात हो कि मेडिकल हॉस्पिटल nagpur के देखरेख में कार्यरत सावनेर शहर का यह प्राथमिक स्वास्थ्य केंद्र शहर की ही नहीं बल्कि तालुका स्तर का सबसे बड़ा दवाखाना होने के साथ-साथ सीमावर्ती मध्य प्रदेश के दूर दराज के मरीज यहाँ अपना इलाज कराने बड़ी आशा से आते हैं। साथ ही राष्ट्रीय महामार्ग पर होने वाली आकस्मिक घटनाओं को मरीज यहाँ अपना इलाज करवाने आने पर ना ही उन्हें उचित इलाज मिलता है ना ही दवा। हर छोटी-मोटी समस्या के लिए इन्हें nagpur रेफर करने की चिट्ठी पकड़ा दी जाती है। अगर हर छोटी-मोटी घटनाओं को मरीजों को अगर nagpur ही रवाना करना है तो इतने सारे अधिकारी कर्मचारियों की आवश्यकता क्या, ऐसा सवाल उभर कर आने लगता है। सावनेर स्वास्थ्य केंद्र के सुचारू रूप से संचालन हेतु यहाँ प्रपाठक महोदय भी नियुक्त है, किंतु वे मुख्यालय में न रहते हुए nagpur से ही इस स्वास्थ्य केंद्र का संचालन कर मुफ्त का वेतन और सारी सुविधाएं प्राप्त कर रहे हैं। एक और जहां संपूर्ण विश्व corona महामारी के संक्रमण से गुजर रहा है, ऐसे आपातकालीन स्थिति में भी प्रपाठक महोदय ईद का चांद ही नजर आते हैं। ऐसे में स्वास्थ्य केंद्र के अन्य अधिकारी कर्मचारियों पर वरिष्ठों का अंकुश न होने से सुबह साढ़े आठ से दोपहर ढाई तक शुरू रहने वाली ओपीडी ग्यारह से पहले शुरू नहीं होती, लेकिन ढाई बजे के पहले बंद जरूर हो जाती है। इसका मुख्य कारण इस स्वास्थ्य केंद्र में कार्यरत अधिकतर अधिकारी कर्मचारी मुख्यालय में न रहकर nagpur से आवागमन करते हैं, जबकि कोविड नाइन्टीन के चलते उत्पन्न आज की स्थिति विशेष तौर पर स्वास्थ्य और प्रशासनिक स्तर पर आपातकालीन स्थिति है और ऐसे में सभी कर्मचारियों को मुख्यालयों में रहना अनिवार्य होता है और शासन द्वारा जारी ऐसे दिशा निर्देशों के बावजूद भी अधिकांश कर्मचारी अधिकारी मुख्यालय से नदारद ही होते हैं, जिसका सबसे बड़ा कारण प्रपाठक महोदय का खुद अपने कर्तव्य से पल्ला झाड़ना और गैर जिम्मेदाराना होना ही है। अपने कर्तव्य के प्रति लापरवाह तथा ग्रामीण जनता के स्वास्थ्य से खिलवाड़ करने वाले गैर जिम्मेदाराना अधिकारी कर्मचारियों पर कठोर कार्रवाई कर प्राथमिक स्वास्थ्य केंद्र सावनेर को सर्व सुविधायुक्त तथा सुचारू रूप से संचालित किया जाए, ऐसी मांग उठने वश लगी है।